असलाम अलेकूम आविमेंट मैं हुरिज्वान एमद मेडिश्या फांडेशन अकैडमी से और मैं हूँ आपका मैस टीचर और और आज हम जो हो जो टॉपिक डिस्टर्स करने वाले है वो है चैप्टर नंबर 10 आपके बुक का और इस चैप्टर का नाम है अलजेबरा 4 ठीके बिटा आज हम जो है इस चैप्टर के अंदर जो स्टार्ट करेंगे वो हमारा टॉपिक है सॉल्विंग एक्वेशन्स एक्वे इकुवल टू 17 रिमूफ कर दूँगा तो इसको हम कहते है एक्सप्रेशन कहते है और जब हम इसमें इकुवल का साइन इंवाल हो जाएगा तो वो एक्सप्रेशन नहीं रहती देन वो हो जाती है एक्वेशन ठीक है मेंस कि अभी यहाँ पर हमारे पास एक एक्वेशन जैसे हमें इस x की value find करनी है जो के unknown है ठीक है अब देखे पिटा इसमें सबसे पहले इस equation के अंदर कौन कौन सी चीज़ें involved होती है सबसे पहले आपको यह पता रहों चाहिए देखे पिटा जो भी इस 2 को हम कहते है coefficient क्या कहते है coefficient coefficient और यह जो unknown value होती है इसको हम कहते है variable and this one is constant constant तो यह चीज़े तीन basic चीज़े होती है equation के अंदर first one is coefficient जो के जो number यह जो numeric value variable से multiply होती है इस numeric value को coefficient कहा जाता है और यह जो variable है जो के unknown होता है और यह जो है change होता रहता है कैसे change होगा आगे हम जाके इसको पढ़ेंगे and this is constant and this one is also constant अब हमें जो है यहां से हमें find करनी है इस x की value so अब हम इस x की value को कैसे और किस method से find करेंगे ठीके बिटा so चले अब start करते है कि हमें इस x की value को किस तरह से find करना है बिटा इस x की value को find करने के रिए दो different method होते है आज हम इन दोनो method को discuss करेंगे method one and method two जो method आपको easy लगेगा आप उस method को use कर लिजेगा method two okay बिटा हमारे पास equation है two x minus three which is equal to seventeen देखे बिटा सबसे पहले अब इस method में हम ये करेंगे कि इसके दो rules होते है first rule कि सबसे पहले आप constant number को equality के opposite sign पे move करेंगे ठीक है और जब कोई भी number constant number या कोई भी value equal के opposite side पे move होती है तो उसका sign भी opposite हो जाता है means कि अगर कोई value plus की है और इसको move करेंगे तो वो हो जाएगी minus की value हो जाएगी और अगर कोई value minus में है उसको move करेंगे तो वो हो जाएगी plus में means कि यहाँ पे मैं mention करता हूँ अगर कोई value plus की है इसको move करेंगे तो यह हो जाएगा minus में अगर कोई value minus की है जब इसको move करेंगे तो it become plus और अगर कोई value multiply में है इसको move करेंगे तो यह हो जाएगी divide में और इसका अगर कोई value divide में है तो यह move हो के हो जाएगी multiply में So first of all हम यहां से constant number को move करेंगे constant number को move करने के बाद second step में then हम इसका coefficient को move करेंगे देखे पिटा constant number को हमें move करना है so this 2x become as it is अब हम constant number को move करेंगे तो equal to 17 और यह जो constant number है यह है minus 3 जब इसको move करेंगे तो जो value minus की होगी वो move के क्या हो जाएगे plus की value convert हो जाएगी तो it become plus 3 then अब इन values को हम plus कर देंगे so 2x is equal to 17 plus 3 become 20 ओकी बटा first step हमारा complete हो गया अब हम आते है second step पे हमें value find करनी है x की so इस x के साथ जो numeric value है x और इस numeric value के mid में कोई भी sign नहीं है और जब किसी भी दो values के mid में कोई भी sign नहीं होता तो its mean के वो multiply का sign होता है means के ये x इस 2 के साथ multiply हो रहा है अब इस 2 को हम equal के उस तरफ जब करेंगे तो अगर कोई value multiply हो रही होती है और jump होके वो की हो जाती है बिटे divide हो जाती है so अब हम इस x के साथ जो 2 है उसको jump करेंगे so 20 और ये 2 multiply में है यहां पर आके हो जाएगा divide अब हम 20 को 2 से divide करेंगे 2 1s are 2 and 2 10s are 20 so x की value finally हमारे पास आ जाएगी x is equal to 10 which is your required answer this is your unknown value which is unknown okay बिटा clear है सबको okay बिटा so अब इस equation को हम second method से भी करेंगे और then आप compare कर लीजेगा जो आपको method easy लगे उस method से आप इसको solve कर सकते है so हमारे पास question है 2 x minus 3 which is equal to 17 okay बिटा अब इस method में हमें क्या करना होता है values को undo करते जाला है undo का मतलब क्या है remove किस तरह से करेंगे remove करने का तरीका ये है कि 2 x minus 3 ये constant जो value है जिस sign के साथ है उसके opposite sign means के अगर ये minus 3 है तो यहाँ पे हम कर देंगे plus 3 n equal to जो हम plus यहाँ करेंगे वो यहाँ भी plus करेंगे means के minus 3 आपके पास था आपने उसका opposite sign same value जो यहाँ पर आपने किया वही operation वहाँ पर भी हमें apply करना पड़ेगा so अब इस operation को apply करने से बिटा क्या होगा कि minus 3 plus 3 will be cancelled to each other यहाँ पर remaining होगा 2 x is equal to अब इनको plus कर देंगे it become 20 ओके बिटा first step हमारा complete हो गया अब हमारा आते second step है means कि इस coefficient को हमें undo करना है इस coefficient को undo करना है तो मतलब यह जो coefficient है इसके साथ multiply हो रहा है बीच में कोई भी sign नहीं है means कि यह 2 इस x के साथ multiply हो रहा है और multiply का आप वो undo value है अगर multiply है तो हम इसे same value से divide करेंगे ठीक है बिटा अगर हम यहाँ पे भी divide करेंगे तो वही operation equal के उस तरफ भी apply करना पड़ेगा अब divide करने से क्या होगा कि यह 2 इस 2 से cancel हो जाएगा and 2 1s are 2, 2 10s are 20 so value of x value of x is equal to 10 and this is your required answer which is same okay okay student we have an other question which is 3x plus 2 is equal to 16 and we need to calculate the value of this unknown value okay so same method first of all we have to move this plus 2 to the opposite sign जब हम इस plus 2 को opposite sign पे move करेंगे तो यह value plus की है और इसका opposite sign क्या होता है जब value plus की है उसके opposite sign minus है मैं इसके जब 2 को move करेंगे opposite sign पे तो it become minus 2 so 3x 3x is equal to 16 minus 2 16 minus 2 which is 14 ओके पेटा 16 में से 2 को minus करेंगे 14 आएगा now we have to move this value means this the number which is multiplied by the variable and अगर यह number multiply हो रहा है इस variable के साथ और equal के उस तरह इसको move करेंगे तो यह value हो जाएगी divide में means के 14 divided by 3 okay these fraction value आ गई है अब हम चेक करेंगे अगर यह value same table में आएगी तो हम इसको divide करेंगे और अगर same table में नहीं आ रही then इस value को divide नहीं करेंगे यही हमारा answer हो जाएगा so this is our answer यह equation हम second method से करते है second method में बिटा क्या करते है जो value हमारे पास होती है same value with opposite sign उसको हम undo करते है means 3x plus 2 3x plus 2 plus का 2 है undo करने के लिए minus 2 करेंगे which is equal to same operation opposite sign equal के भी apply करेंगे so plus 2 minus 2 will be cancelled to each other this plus 2 and minus 2 will be cancelled to each other and the remaining value is 3x is equal to 16 minus 2 which is equal to 14 so now we have to undo the other value which is 3 and that is multiply by the x and अगर यह value 3 जो है x के साथ multiply हो रही है और इसको undo करना है उसको divide by 3 करना पढ़ेगा और यहाँ पर भी 3 से इसको divide करना पढ़ेगा आप देखें बढ़ेगा same coefficient cancel हो जाएंगे so यहाँ पर remaining होगा just x and 14 and 3 same table में नहीं आएंगे इसलिए 14 upon 3 is our required answer यह हो गया आपका second method से so जो method आपको easy लगे आप उस method से आपने question को solve कर सकते हैं दोन्यों both the method are correct okay students अब एक और question मैंने आपके सामने लिखा है which is 2 multiply by x plus 2 is equal to 16 अब हमें यहाँ से इस x के value को find करना है सबसे पहले देखे पिटा अगर मैं just इतनी value लिखूंगा तो इसको आपने अपनी previous process में solve करना सीखा है कि जब किसी भी constant number को किसी bracket से किस तरह से multiply करते है so उसी method से first of all we have to multiply these two values यहाँ पे पिटा कोई भी coefficient नहीं है तो one होता है आप सब को बता है so first of all हम इनको multiply करेंगे multiply करने का तरीका यह होगा कि आप इस two को भी इस value से multiply करेंगे और इस two को भी इससे multiply करेंगे one by one multiply करेंगे two को पेटा one x से multiply करेंगे it become two x plus का sign है and two को two से multiply करेंगे it become two to the four which is equals to two ओके पेटा अब क्या करेंगे अब इसी method से हमें करना है first of all हम इस constant number को move करेंगे अब यह constant number plus का 4 है equal के उस तरफ move होगा तो यह हो जाएगा minus का so 2x is equal to 2 minus 4 minus कर लेंगे 2x is equal to 2 minus 4 which is equal to minus 2 now these two यह जो 2 है यह multiply हो रहा है variable के साथ अब इस 2 को भी equal के उस तरफ जम करना है जब यह 2 multiply का है equal के उस तरफ जम होगा so यह हो जाएगा x is equal to minus 2 divided by 2 so 2 को 2 से divide कर देंगे so 2 ones are 2 and 2 ones are 2 so x की value हमारे पास बेटा आ जाएगी x is equal to minus 1 and this is your required value इस method में भी इसी तरह first of all हमें पहले इस 2 को इसके साथ multiply करना पड़ेगा जम इसको multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 2 x plus 4 is equal to 16 okay बटा 2 x plus 4 is equal to 16 सबसे पहले हमें इस constant number को undo करना है so 2 x plus 4 minus 4 is equal to 16 minus 4 यह plus का 4 था उसको undo करने के लिए same value with opposite side और यहाँ पर जो operation हमने अप्लाए किया इक्वल के उस तरह भी वही operation apply करना पड़ेगा so plus 4 minus 4 plus 4 and minus 4 will be cancelled and remaining value is 2 x which is equal to 16 minus 4 16 minus 4 equal to yes 12 16 minus 4 equal to 12 now we have to undo this 2 which is multiply by the x और अगर कोई value multiply हो रही है और इसको undo करना है तो इसके opposite value से means के divide by 2 and divide by 2 करेंगे अब क्या होगा यह 2 इस 2 से cancel हो जाएगा so remaining is just x is equal to 2 1s are 2 and 2 6s are 12 and the value of x is 6 this is your required answer I hope के आप सब को समझ में आ चुके होंगे यह 2 method और यह जो है आप अपने practice question के लिए अपने book की exercise number 10 A exercise 10 A से आप अपने questions की practice कर सकते है thank you so much, allahafis काई बने, इसमे काई तर Ochum कि आप में बहुतो ढबार यहान आप होंगे सकते हि आप